बिसमिल्ला हिर्मानी रहीम, असलाम अलेकुम, मैं हूँ नुमा रशीद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Something About Statistics मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर इस लर्निंग प्लेटफॉर्म पर आपको वेलकम कहता हूँ हम sampling and sampling distributions अपने video lecture से कवर कर रहे हैं हमारा आज का जो topic है वो है how to make samples हम samples बनाना सीखेंगे with replacement and without replacement यह दोनों टेक्नीक से हम samples बनाना सीखेंगे कि हम कैसे sample बनाएंगे और हमारे पास इसमें sample का size 2 भी होगा और sample का size 3 भी होगा तो याद रखिएगा यह first video है जो हम numerical questions के लिए कर रहे हैं उसके बाद फिर हमारे numerical questions स्टार्ट हो जाएंगे और इसी तरह करके फिर हम अपने further questions की तरफ चलेंगे अपने topic पर जाने से पहले एक छोटी सी गुजारिश की जिन लोगों ने मेरा channel बलके यह आप कही channel है something about statistics अभी तक subscribe नहीं किया तो kindly मेरे channel को subscribe कीजिए इस channel को subscribe कीजिए और साथ पहला icon को हलका सा push कर दीजिए ताकि latest videos का notification आपको मिलता रहे जी हम consider कर रहे हैं कि हमारे अपाई यह population है जिसकी units जो है 1, 2, 3, 4 and 5 हैं यह 5 units पर consist हमारी एक population है तो आपको पता है कि population के जो size होता है उसे हम capital N से denote करते हैं तो capital N हमारे पाफा 5 आ जाता है अब इस population से हमने sample का size 2 draw करना है तो obviously हमारे पा small N जो आएगा वो 2 आ जाएगा अब याद रखिए का all possible samples जो हमारे पास बनते हैं वो कैसे बनेंगे जी N की power small N होती है तो capital N 5 है तो small N जो होगा जी हमारे पाफा 2 होगा तो अगर हम इसकी power को solve करते हैं 5 की power 2 लेते हैं तो आपको पता होना चाहिए वो 25 बनेगा अब ये formula हमें ये बता चुका कि हमें total samples बनाने पड़ेंगे इस population से 25 अब सवाल ये आता है कि ये आखिर हम population से samples बनाएंगे कैसे तो उसके लिए एक rule याद रख लीजिए जो मैं इस वक्त आपके सामने highlight भी कर रहा हूँ और देख लीजिए मैं इसको separate ले गिया हूँ इसका तरीका कार जी आपके पास क्या होगा first of all आपने अपनी इस population को जो all possible samples आपके पास बने हैं उसको आपने अपने population के size पर divide करना है यानिके 25 को आपने divide करना है 5 पर तो आपके पास क्या आजाएगा जी 5 आजाएगा फिर इसको further divide करेंगे जब तक 1 नहीं आएगा आप इसको divide करेंगे तो जब आप इसको further divide करेंगे तो आपके पास क्या आजाएगा 1 आजाएगा अब यह हमें यह बता रहा है कि 5 का मतलब क्या यह चीज हमें अब यह बता रही है कि हमने हर element को 5 times लिख लेना है जैसे हमने इसको 5 times लिखा 1 को हमने 5 times लिख लिख लिया इसी तरह 2 को 5 times लिख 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 लि देंगे N की पावर small N, तो वो 5 की पावर 2 बनेगा जो कि 25 बनते है. इस 25 को आपने population की तदाद पर आपने डिवाइड करना है, जी जब ये डिवाइड हो जाएगा तो हमारे पास फिर इसको population टेवाइड करेंगे, 5 आएगा, फिर 5 को 5 पे डिवाइड करेंगे, बना जाएग अब ये 5 हमें ये बता रहा है कि हर element जो है वो 5 time लिखा जाएगा 1 को 5 time लिखेंगे, 2 को 5 time लिखेंगे, 3 को 5 time, same as 4 को और 5 को फिर हर element 1 time लिखा जाएगा तो 1, 2, 3, 4 इसके साथ 1 आ जाएगा फिर 2, 3, 4 हिस्ता ना करके ये हमारे पास total जो samples बनेंगे वो 25 samples बनेंगे, ये as it easy लिखता आ रहा हूँ, 2, 2 फिर इसके साथ 1, 2, 3, 4 add करते जाएगे, 1, 2, 3, 4 add करते जाएगे, 1, 2, 3, 4, 5 add करते जाएगे तो ये तरीका कार होगा, इसी तरह मैं आपको direct sample के size 3 पे लेके जा रहा हूँ फिर आपको बताता हूँ, अगर sample का size 3 हो तो फिर क्या सुरत रहा होगी तरीका यही रहेगा जी अब क्या है जी, हमारे पाप 1, 2, 3 है, हमारे पाप population और sample का size capital N है और small size है, हमारे पास ये, तो अब याद रखिएगा कि हम इस से भी sample वैसे ही बनाएंगे जैसे हमने इस से बना लिए हैं, टू से बनाएंगे हैं, उसमें फर्क कोई भी नहीं आएगा, हमारे पास सारा का सारी calculation हमारे पास जो होगी वो वैसी की वैसी ही रहेगी जैसे हमने पहले की है, अब 27 all possible samples बन रहे हैं, तो 27 को हमने 3 population के size पर divide किया है, 9 आगिया एक step और हम आगे चलेंगे, 9 को फिर 3 से divide करेंगे, तो 3 आ जाएगा, फिर 3 को फिर 3 से divide करेंगे, तो 1 आ जाएगा अब इसका मतलब यह है कि हमने हर element जो है पहले 9 times लिख लेना है, हमने हर element को 9 times लिख लेना है, तो जब हम इसको 9 times लिखेंगे, तो आप देख सकते हैं कि जी हमने इसको कैसे बनाया है, मैं तो और इसको visible कर लेता हूँ, तो यह मैंने जी हर element 9 times लिखा हुआ है, 1, 2, 3, 1, 1, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और ये 9 तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और 9 अब मैने अगले step में क्या करना है कि हर element को 3 times लिख लेना है जैसे मैंने 3 times लिख लिए 1, 1, 1, 2, 2, 2, 2 को इसी तरह 3 को 3 times लिख लेंगे बिल्कुल इसी तरह अब अगले step में क्या करना है हर element को मैंने कितने time लिखना है जी one time लिखना है तो मैंने इसको अब क्या कर देना है जी one time इसको मैं लिख लेता हूँ तो मेरे पास all possible sample बन जाएंगे अब इसको मैंने one time लिखना है तो one आ जाएगा फिर इसी तरह करके मेरे पाद दूसरा element क्या है two है तो फिर इसी तरह करके three आ जाएगा पिल्कुल इसी तरह करके यहां पर फिर one आएगा फिर इसी तरह करके यहां पर two आएगा फिर next step में जाओंगा तो फिर यहां three आएगा फिर यहां करूंगा तो फिर one आएगा फिर इस step पर जाओंगा तो two आएगा और फिर step पर जाओंगा तो फिर मेरे पास क्या जाएगा जी three आजाएगा तो ये मेरे पास all possible samples इस तरह बनते चले जाएगे अब इस पर जाओंगा तो क्या करना आएगा जी फिर three आएगा और फिर three आएगा बिल्कुल इसी तरह करके मेरे पास जब मैं इस पर आओंगा तो फिर मुझे one फिर मुझे two फिर इसी तरह करके फिर three फिर मेरे पास क्या आएगा जी one आएगा फिर मेरे पास क्या आएगा two आएगा और फिर इसी तो ना करें मेरे पास क्या आ जाएगा, जी, थी आ जाएगा फिर one आएगा, जी, याँ पर, फिर मेरे पास क्या आएगा, जी, two आएगा और फिर last में मेरे पास three आजाएगा तो यह samples हमारे पार three के construct होते जा रहे हैं, आप देख सकते हैं मैंने पहले element 9 times लिखा फिर हर element को 3 times लिखा फिर हर time element को 1 time लिख लिया तो जैसे यह आगिया यह 9 times लिख लिया फिर इसको 3 times लिखा रिपेड किया और फिर 1 time यह आया 123 फिर इसी तरह गर गर के 123 फिर 123 और इस तरह गर के मेरे पास ये 3 का सैंपल जो है वो बन जाता है बिल्कुल इसी तरह गर मैं without replacement में जाता हूँ तो without replacement में मुझे combination का सहारा लेना पड़ेगा n c n लिखने में n c n आएगा लेकिन ये combination बनता है तो आप ये देख सकते हैं कि इसको combination को आप calculator से भी direct solve कर सकते हैं अगर आपको direct calculator का सहारा नहीं आता तो आप इस तरह combination बनाकर factorial से इसको solve कर लीजेगा 5 factorial ये 2 factorial होता है और 5 minus 2 factorial बनेगा मैंने 5 factorial को expand किया है तो 5,4,3,2,1 बनेगा आगे 1 factorial 1 के equally होता है तो 2,3,2,1 अपसे सारे cancel हो जाएंगे हमारे पास तो मेरे पास जो answer आता है वो आता है 10 तो all possible samples जो इससे बनेंगे वो मेरे पास 10 बनेंगे याद रखिएगा कि यहाँ पर एक छोटी सी बात आपको वजाहत करता चलू कि असल में जब हम without replacement कर रहे होते हैं तो वहाँ पर हमारे पास जो all possible samples बनते हैं तो हम combination का सहरा ले लेते हैं otherwise यह combination नहीं होता बलकि हमारे पास यह permutation बनता है पर पास इसका एक proof भी है इंशाला एक वीडियो हम उसकी भी cover करेंगे यह without replacement कैस का permutation क्यों बनता है तो वह एक वीडियो इंशाला हम उसकी cover करेंगे लेकिन फिल हाल मैं आपको सिर्फ combination सही बता रहा है क्योंकि बुक्ट में भी combination ही है तो आप अपने जहन में अपनी population को लेकर आईए जी 1,2,3,4,5 है जी आपके पास population तो आपके पास repeat नहीं होंगे मैं यहां आपको बता दू कैसे बनेगा 1 को 2 के साथ attach करेंगे 1 को फिर 3 के साथ attach करेंगे 1 को 4 के साथ attach करेंगे और 1 को फिर 5 के साथ attach करेंगे बिल्कुल इसी तरह अब 1,2 नहीं बनेगा आगे हम 2,1 भी नहीं बना सकते हम जाएंगे 2 को 3 के साथ 2 को 4 के साथ बनाएगे और 2 को 5 के साथ बिलकुल इसी तरह फिर पीछे नहीं आ सकते तो फिर हम 3 को 4 के साथ 3 को 5 के साथ मैंने आपके लिए samples बनाए हुए हैं आप ये देख सकते हैं 1 को 2 के साथ 1 को 3 के साथ 1 को 4 के साथ वन को 5 के साथ अब 2-1 नहीं होगा जी जोके 2-1 और 1-2-1 2-1 और 1-2-1 की चीज़ है बिलकुल इसी तरह करके हम 1-3 तो हम क्या बनाएंगे जी 2 को 3 के साथ फिर 2-4 के साथ 2-5 के साथ बिलकुल इसी तरह करके 3-4 के साथ 3-5 के साथ अपनी population को अगर आप यह लिखना चाहें तो आप अपने जहन में लिख लीजिए 1 है जी फिर हमारे पास क्या है 2 है फिर हमारे पास 3 है फिर हमारे पास 4 है और फिर हमारे पास जो है यह 5 है जी तो यह population है हमारे पास अब इसके sample आप खुद दो 1 को 2 के साथ 1 को 3 के साथ 1 को 2 के साथ 1 को 3 के साथ 1 को 4 के साथ 1 को 5 के साथ और फिसी तरह 2 3 2 को 3 के साथ 2 को 4 के साथ 2 को 5 के साथ 3 4 3 5 और फिर लास्ट में हमार पाकि आजएगा 4 5 तो यह आपकब all possible samples बन जाते हैं उसके बाद हम 3 का sample without से अपनी next video lecture में cover करेंगे बड़ा interesting topic होने जा रहा है तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए अपना बहुता ख्यार रखिएगा अलाँ आपिस